वक्त के साथ जाने कितनी ही और आते हैं साथ भेरों में वक्त के साथ जाने कितनी ही और आते हैं साथ भेरों में रंग जितने हैं जिन्दकानी के सब समाते हैं साथ भेरों में पुरानी ड्योडी का राज खुलना चान्नी की मौत की सच्चाई सामने आना यह हम नहीं होते तो कैसे होता मान गए आपकासा क्यों लगता था कि चान्नी सींगे काची और अरत नहीं थी क्योंके चान्नी मुझ सब भार करती थी मैं तुमसे हजार बार पहले कह चुका हूं मेरी समंगनी हो चुकी है अगले मैंने मेरी शादी है अब मेरी जिन्दगी में तारा कि स्वाई और कोई नहीं हो सकती अपने जिद्ग पूरी करने के लिए वो वापस आई फिर से मेरी जिन्दगी में नहार की पत्नी के रुप इतना सब कुछ अकेली सहते रहे हैं वैसे थोड़ा सदद अपने भाई के साथ भी माठ लिया हूं यरौनर मैं कोट से दर्ख्वास करूँगा एंडियन पेनल कोट की दवाद दो सो एक के तहर खतल के सुबूतों के साथ छेड़ चाड़ करने के जर्म में इन सब के खिलाफ कड़ी से कड़ी का रवाई की गया सर सर मेरे परिवार की कोई गलती नहीं है सर अपनी बात की सच्चाई को साबित करने के लिए मैं कोट से दर्ख्वास करूंगा कि एक बार फिर मिसिस सलोनी सिंग को विटनेस बॉक्स में बिलाने के लिए के जाज़ा दीजाए परमिशन ग्रान्टड सलोनी जी अदाल जानती है कि आपके रास्ता दिखानी के वज़े से ही मिस्टर नहार ने अपना गुना को बूल किया है मैं आई के लिए इतना बड़ा त्याग शायद ही देखा गया हूँ और अब मैं आपसे भी यही उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे हर सवाल का जवाब इमानदारी से देंगे आपके नहार से शादी होने से पहले आपको या आपके घरवालों को इस बात का पता था कि नहार की पहले शादी हो चुकी है या उसकी पत्नी का देहान दो चुका है जी नहीं नोट किया जाई और नहार और उनका परिवार जब अपने परिवार में शामिल होने जा रही सलोनी को इतना बड़ा दोखा दे सकता है तो कानून को क्यों नहीं कि इस हाथ से के बारे में पुलिस को इंफॉम ना करके पूरा सिंग परिवार गुन्यागार साबित होता है मैं कोट से दरख्वास करूँगा कि पूरे सिंग परिवार के खलाफ ये जूट है जब साब पुलिस को इस हाथ से के बारे में इंफॉमेशन दी गई थी वकील साब आप बताईए ना मिस्टर बिजेश आप ऐसी बे बुनियादी बातों से परिशान मत है लड़ें फिनिश आप इंतिजार कर सकते हैं लेकिन मैं नहीं मैं किसी को भी अपनी परिवार के मर्यादा के साथ खिलवार करते वे नहीं देख सकता जट साब मिस्टर बिजेश आपको जो कुछ भी कहना है विट्निस बॉक्स में आके कहिए में आई सो मिस्टर विजेश आप नहीं यह हादसा मिस्टर सलोनी सिंह से क्यों छुपाया यह बहुत पाल क्या कि की शर्मनाख सर्च था यह है कि से किसी के साथ भी भाटनी की हिम्मत नहीं थी अमारी जा कहते हम सलोनी को करदे की ते किमहर की पाली पतनी चांदनी को यह शक था किमहर की मेरी पत्नी से अवैट संबंधày जबकि मैं सिर्फ मैं यह जानता था कि इन इल्जामों के पीछे चांदनी का असली मकसद क्या था वो मुझे तकलीफ पहुचाना चाहती थी और उनर ऐसे घटिया इल्जाम लगा कर कैसे कहते हम यह सब समझ लेकिन इस आजसे की जानकारी थी कानून को इसकी जानकारी थी और लाल गल्ज थाड़े में हमने इस आजसे की रिपोर्ट लिखाए थी और उनर इस कंप्लेंट की एक कॉपी मैं कोट के रिकॉर्ड्स में रखना चाहूँ हूँ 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 लेकिन इस रिपोर्ट में मिस्स चाननी सिंग की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट तो नहीं है यह रॉनर पहाड़ी की उचाही इतनी ज्यादा थी कि वहां से गरने के बाद किसी का बचना नामुम्किन था इसलिए उन्हें मृत घोशित किया गया कि यह रॉनर अपने क्लाइट को बचाने के लिए पूरा जोर लगा रहे हैं यह बास समझ में आती है अगर एक बास समझ में नहीं आई अगर यह लोग इतने मासूम है इतने निर्दोश हैं तो इन्होंने कतल के बजाए एक्सिडेंट की रिपोर्ट के लिखवाई क्योंकि वो कतल नहीं यह रॉनर वोग एक्सिडेंट ही था हमारा पूरा परिवार इस बात का गवा है कि वो एक हाथसा था और कुछ नहीं सब्रिजेश आपका भाई भी तो आपके परिवार का एक हिस्सा है उन्हें नहीं लगता कि एक हाथसा था वो कंफेस कर चुके हैं कि ये एक कटल था नहार ये मानता है कि वो इस हाथसे का जिम्मेदार है इस हाथसे के सब्मे में नहार अपने होश को बैठा और वो खुट को इस हाथसे का जिम्मेदार मानने लगा और दो साल बीच जाने के बाद भी होश समले नहीं इनके मैं पूछ सकता हूँ उन्होंने अपने गुनाह का कनफेशन उस वक्त क्यों नहीं किया जब यह वार्दा खुई थी क्योंकि उस वक्त मैंने नहर को ऐसा करने से रोका था जैज सहाब अगर आप मुझे आगया दे तो मैं आपको सामने अपनी बात रखना चाहती हूँ कुछ भी कहना है इस विटनस बॉक्स में आई ये कर अगर कर अच भी कहूंगी सच कहूंगी सच के सवा कुछ ने कहूंगी जज साहब चान्य की मौत के बहाद नाहर सचमुच अपने होश को बैटा था मेरा ब्रजेश एक खरा इंसान है अगर नाहर ने कोई जुर्म किया होता तो ब्रजेश ने खुद उसको पुलीस के हवाली कर दिया होता लेकिन ये तो नाहर का वहम था कि उसने चांदी को मारा है इसलिए मैंने नाहर को संजाया कि इस हाथसे के बारे में किसी सो कुछ न कए जच साम मैंने नाहर को जन्म तो नहीं दिया लेकिन मैंने संसकार जरूर दिया है उसे मेरा नाहर एक टीटी तक नहीं मार सकता इंसान तो बहुत दूर की मेरे नार कुछ नहीं किया, मेरे नार को छोड़ दीजे, जच साहब देखिए, कोट ये जानना चाहेगी कि उस दिन क्या हुआ और कैसे हुआ जच साहब, मैं जानती हूँ उस दिन क्या हुआ था मैं वहाँ थी और मैंने सब कुछ अपनी आखों से देखा था आपका अभियूग से क्या रिष्टा है? मैं नाहर की भावी हूँ मैं जो कुछ कहोंगी, सच कहोंगी, सच के सवा कुछ नहीं कहोंगी जच साहब उस दिन की शुरुआत हमारे परिवार के लिए बहुत खोश्नमा थी उस वक्त मैं मैं प्रग्नन थी और हम सब एक छोटी से पिकने के लिए बाहर गये थे प्रग्सक्रिए बावी साह, जरा प्लीज पैर दुनवा दीजैना ये क्या कर रही हैं आप? क्या कर रही हूँ? नहर के पैर दो रही थी आप अपनी ये छिछोरी हरकते बंद क्यों नहीं कर देती? चान्नी? चान्नी तुम इतनी घटिया बात गैसे कह सकती हो? अच्छी तरह से समझती हूँ मैं कि एक तरफ तो आप मेरे पद्धी के साथ जिंदगी कहरा स्लूट रही है और दूसरी तरफ अपने पद्धी के साथ सिर्फ इसलिए चपकी हूई है क्योंकि वो सारी जाइदाद के मालिक जो है, राइट? चान्नी? बंद करो अपनी ये बखवास बुरा लागा नाहर? सच हमेशा बहुत सूर से चुपता है और सच तो ये है कि तुमें एक नंबर की कारेटलेस और घटी आइंसान हो चान्नी क्या बात है तुम इतना चिल्ला क्यों आई हो? आप तो ऐसे बन रहे हैं, जैसे आपको पता ही नहीं कि क्या हो रहा है आपकी पत्नी आपके छोटे भाई के साथ रंगरालिया मना रही है और आप फिर भी खामोश हैं पता नहीं कैसे मात हैं, आप जो सब कुछ जानते होएं सब कुछ सहते रहते हैं चान्नी? शट्टियों माउथ, तिमाख खराब हो गया तुमारा चलिए, उम चलिए नास चांदनी को तो समझाना ना मुम्किन है, नाहर कोई शान्त रखना होगा हाँ, चलो, उससे बात करते हैं चांदनी, तुम यह खटिया सोच भी कैसे सकती हो, तारा भावी मेरे लिए मा समान है ऐसा कहकर तुम मा शप्त को गाली दे रहे हो, नाहर चांदनी इनके इशारों पर नाचना तुम्हारे गंते रिष्टे का सबूत नहीं है नाहर चांदनी, प्लेज, स्टॉप एट अब क्या स्टॉप एट हाँ, जब सारी पोल कुर का सामने आ गई है इनके इशारों पर क्यों नाचती हो तुम इसलिए क्योंकि तुम इसके पेट में पल रहे हैं बच्चे के बागो हो तुमने मुचे इसके लिए मारा? तुमने मुचे इसके लिए मारा? यह शर्श तम अपके ले ले वाण पकी जगे ले कि अचिजए ये लिए ले ले लेन कर दोर हीज़ लेखरा लोग बहरा है दखर जडने, जडने चरोग, जडने चरोग दखर चान्नी को मार डाला तुम्हे पख्वान नार तुम लोग एक काम करो मेरे तारा को लेकर हास्पिटल जाओ मैं चान्दी को ढूंडने की कोशिश करती हूँ नहीं काकी काकी आप लोग जाईए चान्दी को मैं ढूंदता हूँ जाओ ना तुम लोग बहुत तो चीना उस दिन ने हमसे चच्चा हमारे घर का सुख चैर हमारे घर के खुशिया और मुझसे मेरे मा बनने का आधिकार चीन लिया आमेशे आमेशे किलिए आप अराव आप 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 कि रहनर मैं दाद देना चाहूंगा सिंग परिवार की कल्पना शक्ति को क्या कहानी गड़ी है नार्गों बचाने के लिए एक कतल को दुगटना का रूप देने के लिए एक के बाद एक जूट बोलके कोड को गुमरा किया जा रहा है कमाल की बात है यूर उनर तातिल कह रहा है कि मैंने कतल किया है लेकिन पूरा का पूरा परिवार इसे दुरघटना की शकल देने पर आमादा है यूर उनर मैं कोड से गुजारिश करूँगा कि इन छोटे आस्वों पर तवज्जो देने के बजाए मुल्जम के बयान पर ध्यान दिया जाए कोड की कारवाई कल तक के लिए मुल्तवी की जादी जो काकीसा ने मुझे बताया और जो तारा भावी ने यहां कहा उसमें इतना अंतर क्यों कर दो तक कि अ कर दो दो तक कि लिए जाए टारा भावी ने इतना अंतर के लिए जाए लोग झाल, कि अ वहां जाए वक्त के साथ जाने कितने ही मौर आते है साथ भे रुणने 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 मौर आते है साथ भे रुणने